नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आपको बता दें कि finally web series A Suitable Boy विवाद नेटफ्लिक्स के दो अधिकारियों के खिलाफ मध्य प्रदेश में प्राथमिकी भी दर्ज कर ली गई है। जी हां, आपको बता दें कि अभी आपने देखा होगा कि नेटफ्लिक्स पर एक मूवी आई है जिसका नाम है ए सूटेबल बॉय। फाइनली इस फिल्म को लेकर काफ़ी विवाद हो रहा था और दोस्तों अब तो इस फिल्म का विवाद इतना बढ़ गया है कि प्राथमिकी भी दर्ज कर दी गई है। जी हाँ, आपको बता दें कि मध्य प्रदेश पुलिस ने सोमवार को ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स के दो अधिकारियों के खिलाफ web series A Suitable Boy में कथित रूप से एक मंदिर में एक ऐसा सीन जो कि नहीं होना चाहिए था, जिसने लोगों की भावनाओं को आहत करने के आरोप में प्राथमिकी दर्ज कर दी गई है। पुलिस ने यह प्राथमिकी भारतीय जनता युवा मोर्चा के राष्ट्रीय सचिव गौरव तिवारी की शिकायत पर दर्ज किया है। मध्य प्रदेश के रीवा शहर के सिविल लाइंस पुलिस थाने में नेटफ्लिक्स के दो अधिकारियों मोनिका शेरगिल तथा अंबिका खुराना के नाम से प्राथमिकी दर्ज की गई है। प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने सोमवार को कहा है कि मैंने अधिकारियों से इस बात की जांच करने के निर्देश दिए थे कि सीरीज ए सूटेबल बॉय में दिखाए जा रहे इस तरह के सीन क्या किसी मंदिर में फिल्माए गए हैं और क्या इससे धार्मिक भावनाओं को ठोस लगी है। साथ ही जांच में प्राथमिकी तौर पर यह पाया गया है कि इन दृश्यों से एक विशेष धर्म की भावनाओं को भी ठेस पहुंचा है। उन्होंने कहा है कि गौरव तिवारी की शिकायत के आधार भादवी की धारा दो सौ पंचानवे ए के तहत रीवा में नेटफ्लिक्स के अधिकारियों मोनिका शेरगिल और अंबिका खुराना के खिलाफ दर्ज कर लिया गया है। साथ ही इससे पहले तिवारी ने शनिवार को रीवा के पुलिस अधीक्षक राकेश कुमार सिंह को एक ज्ञापन सौंपकर नेटफ्लिक्स और सीरीज के निर्माताओं से माफी मांगने तथा आपत्तिजनक दृश्य को हटाने की मांग की थी। तो दोस्तों, अब FILM A Suitable Boy पर काफी ज्यादा हंगामा हो रहा है और इसी का नतीजा है कि हम सभी के सामने आ रहा है कि कहीं ना कहीं इस फिल्म पर अब प्राथमिकी भी दर्ज कर ली गई है और विवाद और बढ़ता जा रहा है। तो यही था इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।